यूपी में बीजेपी की गवर्मन नहीं आनी है, चुकि कारण बताओ मैं, देखिए आदमी कहता कुछ है करता कुछ है, ये यूपी है, यूपी का सबसे केंदर बिंदू है हमारी राजधानी, समझो, सरकार बीजेपी का चाहे कोई भी गुडगान का है, कहे करा कि गड़े नहीं है, पूरे लखनाओ का सबसे मुक्ष के अंदर चार बाग, चार बाग में चले जाओ, ऐसे गड़े वाइसा आपकी पीड़ में दर्द होगा, तो आपकी तूटने जाए, तो जिस थाली में कुट्ता का उसमें खिला देना, रिक्सा दे दूँगा यही पे आपको, बताओ, चार बाग जो में है, में छोड़ दो, और लखनाओ राजधानी है, पूरा लखनाओ छोड़ दो, में चार बाग प्याओ, आपको तो बस आपकी पीड़ा तो मैं समझ सकता हूं, आपको सड़क की जरूरत है, इसलिए कि आपको सड़क चलाना है, कभी कि जा करके जो द्यामे राम मंदीर में पूजा उजा कर लेंगे तो सारा पीड़ा हमारी बास सुनिए पूजा एक अलग चीज है और बाकी काम अलग चीज है अब हम रिक्सा चला रहा है तो हम पड़े लिखें ऐसी बात नहीं बीटीजी है टीटी पास कर चुके हैं लेकिन फिर भी रि करें क्या प्राइवेट नौकरी पास चार रुपया करें क्या अच्छा जिनको गवर्मेंट नौकरी मिल गई उसके सीधे अब गवर्मेंट का नया फंडाया जितनी भरती हो रही है सब केजूल में हो रही है जो भी पेंशन मिलती उनको एनपीएस है एनपीएस बोले तो werd missing system पहले पुरानी पेंसन युजना थी अब खतम कर दिया है कोई चीज government की जितनी है बाकिवी ज醇ने प्राइब स्रकारी डिपारटमेंट है आदिकांस उनको private sector में लाकि रदा कर दिया है जो private company आझे उनको फ़ायदा कर्मेंट ने हर काम में पूजा को आगे लाग खड़ा कर दिया जब भी खोलो जब भी खोलो तो फूल माला फूल माला फूल माला अगलक चीज़ से अगर देश चलता तो फिर आदनी पूजाई करता रहता भाई अगर हम चाभीस में लगाएंगे तब तो गाली चलेगी लाव अगर बत्ती सुलगा रहें गाली चल जाए तो भाई साथ मैं दिन भार अगर बत्ती सुलगाओ